नमस्कार तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ फेनुस की रेसिपी। हाँ अंग्रेजी में बोलते हैं deshi milk cake. तो इसे बनाने के लिए ना सबसे पहले आपको दूध ले लेना है। दूध वो वाला लेना है जब ना गाय बछड़ा देती है और गाय का पहला दूध निकाला जाता है, उसी का फेनुस बनता है ये वाला मिल्क केक टाइप में। और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है मतलब ये सारे गुणों से भरपूर है। और ना अगर आपको निमोनिया वाली बीमारी है मतलब निमोनिया तो आप ना इसके कच्चे दूध को पियेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। और ये ठीक कर देता है बिल्कुल। तो यहाँ पे मैंने दूध को अच्छे से छान लिया है एक बड़े से बर्तन में, यानी तसले में इसे कहतरी कहते हैं एलुमिनिया की कहतरी है, इसमें मैंने छान लिया है इसको। और उसके बाद मैंने इलायची लिया है और काली मिर्च लिया है। थोड़ा सा इलायची से अच्छी सुगंध आती है और काली मिर्च से आपको अपच नहीं होगा। तो यहाँ पे वो ले लिया और फिर अदरक ले लिया है मैंने इसको। और इन सभी को अच्छे से मैंने बारीक कूट लिया है और इन सभी को निकाल के अच्छे से दूध के साथ मिक्स कर लेना है हमें। और दूसरी तरफ़ मैंने ना चूल्हे पर मतलब आग लगा के और ऊपर उसके ना लोहे की कढ़ाई रखी है, उसमें पानी डाल दिया है और उसी के ऊपर रखेंगे हम, जैसे इसे जमाना होता है तो दूध पहले ले पानी पानी एक बर्तन में रख देंगे, उसके ऊपर इसको रखेंगे और पकाएँगे। यहाँ पे मैंने चीनी डाल दिया है स्वाद के अनुसार दो कलछुल मतलब ढाई कलछुल डाला है मैंने और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा जो ये मतलब मिश्रण है वो अच्छे से तैयार हो गया है दूध वाला। तो बस हमें इसे ना बैठा देना है कि ये जम जाए अच्छे से, पकाना है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था ना, चूल्हे पे मैंने कढ़ाई की में पानी डाल के गर्म किया है, उसके ऊपर मैंने ना इस कहतरी को रख दिया है, आप देख सकते हैं बर्तन को, और उसके बाद इसको अच्छे से ढक देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से रख दिया है। और स्टार्टिंग में थोड़ा सा जमने में टाइम लगता है, जमने में ऑलमोस्ट एक घंटे तो लग ही जाएँगे आपको। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से ढक दिया है। अब मैं थोड़ी देर बाद आपको दिखाऊँगी कि ये कैसे ना अंदर से थोड़ा थोड़ा टाइट होना स्टार्ट हो गया। ऊपर थोड़ा सा आपको लिक्विड ही दिख रहा होगा। तो अभी मैं आपको चम्मच की सहायता से दिखाऊँगी कि ये कितना अच्छे से जम रहा है। आपको इसको छोड़ देना है मध्यम आंच पे ये बहुत आराम से होते जाता है। लेकिन हाँ आपको ये भी ध्यान रखना है कि आँच ज़्यादा तेज़ ना हो, नहीं तो नीचे से जलने भी लगता है, इसका कोई रिस्क नहीं ले सकते हैं। अब ये देख सकते हैं थोड़ा सा ऊपर गीला है, नहीं तो एकदम अंदर से ना टाइट होना स्टार्ट हो गया है। तो बस थोड़ी देर और कुक करेंगे, उसके बाद ये तैयार हो जाएगा। तो आपको इसे बनाते समय यही ध्यान रखना है ना कि ज़्यादा तेज़ आँच नहीं हो और एक घंटे से अधिक नहीं, आपको चेक करते रहना। अगर जमने लगे, देख सकते हैं आप कितना टफ हो गया, इसको आँच से मैंने उतार लिया है। तो बस खाने के लिए ये बन के तैयार है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा जब आपका गाय ना बछड़ा देगी या बाछी देगी। तो यहाँ पे मैं ऐसे केक टाइप में काट रही हूँ इसको और ये बहुत ज़्यादा, मुझे तो बहुत पसंद आया, आपको भी बहुत पसंद आएगा, आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज़, और ये वाला बना के भी ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। बनाना बहुत आसान है, बहुत आसान है। सभी चीज़ें मिक्स करने के बाद पानी के ऊपर इसको रख देना है, जैसे ढोकला बनाते हैं सेम उसी तरह से इसे भी बनाना है। बस थोड़ा सा इसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, अगर दूध ज़्यादा है तो टाइम ज़्यादा लगेगा। यहाँ पे मैंने इसको सर्व कर लिया है, मैं जा रही हूँ खाने, आप भी बनाइए, शेयर कीजिए सभी के साथ। Thanks for watching.